सो फ्रेंड, शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज का हमारा पहला वर्ड होगा डिलाइट। डिलाइट मतलब खुशी या मज़ा। एग्जाम्पल से समझेंगे, वो खुशी से चिल्लाया, इस इंग्लिश में बोलेंगे he shouted out in delight. He shouted out in delight यानी वो खुशी से चिल्लाया। उसे दूसरों को गलत साबित करने में मज़ा आता है यानी कि खुशी मिलती है। इस इंग्लिश में बोलेंगे he takes delight in proving others wrong. He takes delight in proving others wrong यानी उसे दूसरों को गलत साबित करने में मज़ा आता है, खुशी मिलती है। नेक्स्ट वर्ड होगा सेल्डम। सेल्डम मतलब कभी कभी या कभी कभार। एग्जाम्पल से समझेंगे, वो कभी कभार ही बाहर जाती है। हम किसी लड़की के बारे में कह रहे हैं कि वो कभी कभार ही बाहर जाती है। इसे इंग्लिश में बोलेंगे she seldom goes out. She seldom goes out, वो कभी कभार ही बाहर जाती है। टॉम कभी कभार ही गुस्सा होता है। Tom seldom gets angry. Tom seldom gets angry यानी टॉम कभी कभार ही गुस्सा होता है। Tom seldom gets angry. Next होगा फ्रेंड्स एवेंचुअली। एवेंचुअली मतलब अंत में, आखिरकार। एग्जाम्पल से समझेंगे, आखिरकार टॉम को मनपसंद जॉब मिल ही गई, मतलब कि टॉम को ऐसी जॉब मिल गई जो उसे पसंद थी। इस इंग्लिश में बोलेंगे Tom eventually found a job that he liked. Tom eventually found a job that he liked यानी आखिरकार टॉम को मनपसंद जॉब मिल ही गई। मैं जानती थी अंत में दोषी मुझे ही ठहराया जाएगा। इस इंग्लिश में बोलेंगे I knew I would get blamed eventually. I knew I would get blamed eventually यानी मैं जानती थी अंत में दोषी मुझे ही ठहराया जाएगा। तो यहाँ पर कोई लड़की है जो कह रही है कि मैं जानती थी, यानी कि मुझे पता था कि अंत में दोषी मुझे ही ठहराया जाएगा। तो हमने अंत के लिए यहाँ पे यूज़ किया eventually. I knew I would get blamed eventually, मैं जानती थी अंत में दोषी मुझे ही ठहराया जाएगा। नेक्स्ट होगा फ्रेंड्स कंप्लाई। कंप्लाई मतलब मानना या पालन करना, जैसे कि उसे मेरे फैसले को मानना पड़ा। इस इंग्लिश में बोलेंगे he had to comply with my decision. He had to comply with my decision यानी उसे मेरे फैसले को मानना पड़ा। सभी नागरिकों को कानून का पालन करना चाहिए यानी कानून को मानना चाहिए। All the citizens must comply with the law. All the citizens must comply with the law यानी सभी नागरिकों को कानून का पालन करना चाहिए। नेक्स्ट वर्ड होगा फ्रेंड्स फ्रीक्वेंटली। फ्रीक्वेंटली मतलब अक्सर। एग्जाम्पल से समझते हैं, टॉम अक्सर एक टोपी पहनता है। इस इंग्लिश में बोलेंगे Tom frequently wears a hat. Tom frequently wears a hat. Tom अक्सर एक टोपी पहनता है। इसका एक और एग्जाम्पल होगा, उसे अक्सर बुरे सपने आते हैं। बुरे सपनों के लिए हम यूज़ करेंगे नाइटमेयर्स का। She frequently has nightmares.
She frequently has nightmares, यानी उसे अक्सर बुरे सपने आते हैं। She frequently has nightmares. Next word होगा अक्यूमुलेट। अक्यूमुलेट मतलब जमा होना या जमा करना। एग्जाम्पल से समझते हैं, डेस्क पर धूल जमा हो गई, जो डेस्क है उस पर धूल जमा हो गई, इसे इंग्लिश में बोलेंगे dust has accumulated on the desk. Dust has accumulated on the desk, यानी डेस्क पर धूल जमा हो गई। इसका एक और एग्जाम्पल होगा, उसने बहुत सारी दौलत जमा कर ली। तो यहाँ पर हम किसी आदमी के बारे में बात कर रहे हैं, कह रहे हैं कि उसने बहुत सारी दौलत जमा कर ली। इंग्लिश में बोलेंगे he has accumulated lots of wealth. He has accumulated lots of wealth, यानी उसने बहुत सारी दौलत जमा कर ली। नेक्स्ट होगा फ्रेंड्स एलर्जिक। एलर्जिक मतलब किसी चीज़ से एलर्जी होना। जैसे कि यहाँ पर कहा जा रहा है कि मुझे अंडों से एलर्जी है, I am allergic to eggs. I am allergic to eggs, यानी मुझे अंडों से एलर्जी है। यहाँ पर हम किसी से पूछ रहे हैं कि क्या तुम्हें किसी चीज़ से एलर्जी है, are you allergic to anything. Are you allergic to anything, क्या तुम्हें किसी चीज़ से एलर्जी है। उसे चॉकलेट से एलर्जी है। तो यहाँ पर हम किसी के बारे में कह रहे हैं कि she is allergic to chocolate. She is allergic to chocolate, यानी उसे चॉकलेट से एलर्जी है। नेक्स्ट वर्ड होगा friends well known. Well known हम यूज़ करेंगे जाना माना। जब भी कोई जाना माना होता है किसी चीज़ के लिए, उसके लिए हम वेल नाउन का यूज़ करते हैं। जैसे कि ये किताब एक जाने माने लेखक द्वारा लिखी गई थी। तो ये किताब किसके द्वारा लिखी गई थी? जाने माने लेखक द्वारा। तो जाने माने के लिए हम यूज़ करेंगे वेल नाउन का। This book was written by a well known author. This book was written by a well known author, यानी ये बुक एक जाने माने लेखक द्वारा लिखी गई थी। एक और एग्जाम्पल देखते हैं इसका। वो एक काफ़ी जाना माना एक्टर है। तो कोई एक्टर है उसके बारे में कह रहे हैं he is quite a well known actor. He is quite a well known actor, वो एक काफ़ी जाना माना एक्टर है। He is quite a well known actor. Dizzy, dizzy मतलब चक्कर। जैसे कि मुझे चक्कर आ गया था, I got dizzy. I got dizzy, मुझे चक्कर आ गया था, आई गॉट डिजी। नेक्स्ट होगा मुझे चक्कर आ रहे हैं, I am feeling kind of dizzy. I am feeling kind of dizzy, यानी मुझे चक्कर आ रहे हैं, I am feeling kind of dizzy. Next होगा फ्रेंड्स कंसर्न। कंसर्न का हम तब यूज़ करेंगे जब हमें बोलना हो चिंता या चिंतित होना। जैसे कि ये तुम्हारी चिंता नहीं है, this is not your concern. This is not your concern, यानी ये तुम्हारी चिंता नहीं है, this is not your concern. Next होगा रिपेंट। रिपेंट मतलब पछताना या तौबा करना। एग्जाम्पल समझेंगे, you must repent for what you did. You must repent for what you did, यानी तुमने जो किया उसके लिए तुम्हें तौबा करनी चाहिए, पछताना चाहिए। You must repent for what you did. Next होगा फ्रेंड स्टैमर। स्टैमर मतलब हकलाहट या हकलाना। She spoke with a stammer. She spoke with a stammer, यानी वो हकलाते हुए बोली। She spoke with a stammer. Ashamed. Ashamed मतलब शर्मिंदा। एग्जाम्पल समझेंगे, You should be ashamed of yourself, यानी किसी ने कुछ बुरा काम किया है तो हम उससे कह रहे हैं कि you should be ashamed of yourself, यानी तुम्हें अपने आप पर शर्म आनी चाहिए। You should be ashamed of yourself. Next होगा फ्रेंड सर्टेनली। सर्टेनली मतलब यकीनन। एग्जाम्पल समझेंगे, I certainly didn't want this, मैं यकीनन ऐसा नहीं चाहता था। I certainly didn't want this, मैं यकीनन ऐसा नहीं चाहता था। तुम्हारी मेहनत यकीनन रंग लाएगी। Your hard work will certainly pay off. Your hard work will certainly pay off, तुम्हारी मेहनत यकीनन रंग लाएगी। नेक्स्ट होगा फ्रेंड्स ब्राइड। ब्राइड मतलब दुल्हन। एग्जाम्पल समझेंगे, I want to be your bride. तो कोई लड़की है वो कह रही है कि मैं तुम्हारी दुल्हन बनना चाहती हूँ। इस इंग्लिश में बोलेंगे I want to be your bride. I want to be your bride, मैं तुम्हारी दुल्हन बनना चाहती हूँ। तो ब्राइड मतलब दुल्हन। नेक्स्ट होगा फ्रेंड्स असाइड। असाइड मतलब एक तरफ। यहाँ पर जो सेंटेंस है वो है पुट इट असाइड। तो कोई चीज़ है उसके लिए हम कह रहे हैं कि इसे एक तरफ रख दो, पुट इट असाइड, इसे एक तरफ रख दो। नेक्स्ट होगा डिस्पेयर। डिस्पेयर मतलब निराश। डोंट डिस्पेयर इंटायरली, पूरी तरह से निराश ना हो। तो किसी से हम कह रहे हैं कि भाई साहब पूरी तरह से निराश ना हो, don't despair entirely. Don't despair entirely, पूरी तरह से निराश ना हो। नेक्स्ट होगा सर्टेन। सर्टेन मतलब यकीन, निश्चित। आई एम क्वाइट सर्टेन यानी मुझे पूरा यकीन है। आई एम क्वाइट सर्टेन, मुझे पूरा यकीन है। सो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना। और ये मैं एक बात कहना चाहता हूँ, Vocabulary जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप इंग्लिश अच्छे से बोलना चाहते हो, बोलना तो दूर की बात, अगर इंग्लिश आप लिखना पढ़ना भी चाहते हो ना, वो भी बिना Vocabulary के आप नहीं कर सकते। आपकी Vocabulary का स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी है, आपका वर्डों की नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वरना आप इंग्लिश बोलना तो दूर की बात, यकीन मानना आप अच्छे से पढ़ भी नहीं पाओगे, रीडिंग भी नहीं कर पाओगे। रीडिंग भी कर ली तो समझ में नहीं आएगा। तो इसलिए हमें नॉलेज होना वर्ड्स की ज़रूरी है। तो ये वीडियोज़ हैं जो आपकी बहुत हेल्प करेंगे। यहाँ पर जो ज़्यादातर हमने वर्ड्स लिए हैं वो काफ़ी यूज़ होते हैं जब कभी भी आप इंग्लिश में बोलोगे या पढ़ोगे या लिखोगे, इन तीनों सिचुएशन में इस तरह की Vocabulary बहुत ज़्यादा यूज़फुल होती है। सो फ्रेंड्स अगर आप सच में अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हो तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस तरह की वीडियोस हमारे चैनल पर आपको रेगुलर देखने को मिलती रहेंगी। सो फ्रेंड्स ज़रूर बताना कमेंट्स बॉक्स में आपको वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना। And thank you so much for watching this video friends.